स्टार्ट। चौदहवें महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के पूर्व भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना ने चुनाव पूर्व गठबंधन करके चुनाव लड़ा। 24 दस 2019 को घोषित परिणाम में किसी भी दल या गठबंधन को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, फिर भी भाजपा ने 105 सीट के साथ सर्वाधिक सीट जीती। दिनांक 9 ग्यारह 2019 को राज्यपाल ने भाजपा को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, किंतु शिवसेना द्वारा भाजपा से गठबंधन तोड़ लेने तथा बहुमत न मिलने के कारण भाजपा ने सरकार बनाने से इनकार कर दिया। इसके बाद राज्यपाल ने दूसरी बड़ी पार्टी शिवसेना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, किंतु नियत समय के भीतर शिवसेना ने भी सरकार बनाने से इनकार कर दिया। पुनः राज्यपाल ने तीसरी बड़ी पार्टी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, किंतु उसने भी सरकार बनाने से इनकार कर दिया। अंततः 12 नवंबर 2019 को राज्यपाल ने राज्य में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन लगाए जाने के लिए राष्ट्रपति से सिफारिश कर दिया और उसी दिन राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू भी कर दिया गया। याचिकाकर्ता शिवसेना, कांग्रेस एवं एनसीपी की ओर से याचिका में कथन किया गया कि वे एक गठबंधन सरकार बनाने के प्रयास में थे और दिनांक 22 ग्यारह 2019 को इस संबंध में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया था, किंतु दिनांक 23 ग्यारह 2019 को सायंकाल पाँच सैतालीस बजे राष्ट्रपति ने अनुच्छेद तीन सौ के अंतर्गत प्रदत्त शक्ति का प्रयोग करते हुए राज्य में घोषित राष्ट्रपति शासन को वापस ले लिया। इसके बाद राज्यपाल ने इसी दिन देर रात प्रत्युत्तरदाता संख्या तीन को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया। पुनः दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को ही राज्यपाल ने प्रत्युत्तरदाता संख्या तीन देवेंद्र फडणवीस भाजपा और प्रत्युत्तरदाता संख्या चार अजीत पवार राकपा के नेता को प्रातः आठ बजे क्रमशः मुख्यमंत्री एवं उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दी। अतः याचीगण ने संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत राज्यपाल के कृत्यों को चुनौती देते हुए यह याचिका प्रस्तुत करके निम्नलिखित याचना किया। देवेंद्र फडणवीस को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करने तथा मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाने के राज्यपाल के कृत्य भारत के संविधान के अनुच्छेद 14 के उल्लंघन में असंवैधानिक, मनमानापूर्ण, अवैध और प्रारंभ से ही शून्य घोषित किया जाए। शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के गठबंधन महाविकास अघाड़ी, जिसके पास 144 से भी अधिक विधायक हैं, को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करने हेतु राज्यपाल को समुचित रिट आदेश निर्देश जारी किए जाएं। विधायकों को शपथ दिलाने के लिए दिनांक 24 ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को एक विशेष सत्र बुलाने, कार्यवाही का वीडियो रिकॉर्डिंग किए जाने, फ्लोर टेस्ट के लिए कार्यवाहक स्पीकर नियुक्त करने हेतु अंतरिम उपचार के लिए आवेदन को स्वीकार किया जाए। स्टॉप।